हेलो एवरिवन आज खुछ तो बहुत होगे तुम लोग है मुबारेको दोस्तो इडिया से चाइना का कुड़ा निकाल कर फैंग दिया गया टिक टॉक और टिक टॉक जैसी ही 59 चाइनीज एप्स को इंडिया में बेंग कर दिया गया अब क्या होगा टिक टॉक बेंग हो गया दोस्तो इस बेंग का बहुत सारे लोगों पर बहुत बहुत कर असर पढ़ने वाला है तो किस पर इसका क्या क्या असर पढ़ेगा इस वीडियो में आपको एक एक करके बताऊंगा ये वीडियो आप एंड तक देखिए और बताएए डिसीजन कितना सही है और कितना गलत है चलिए शुरू करते हैं अपना क्या अपना क्या चुवियो लो मारे गाइज आसमान में जितने तारे नहीं हैं टिक टॉक पे उतने स्टार्स थे अब इन स्टार्स का क्या होगा? इनकी रिंग लाइट्स का क्या होगा? इनके लाल, पीले, नीले, हेर कलर का क्या होगा? इनके बालों में लगे जेल का क्या होगा? ये जो कुकड की तरह बाल साम बनाकर खड़े किये होते थे इनका क्या सिस्टम होगा? अब मेरी समझ में आ रहा है दोस्तों इस वीडियो में इतनी comedy करना नहीं चाहरा है लेकिन एक अंदर की feelings वाही आ रहा रही है खेर TikTok stars पर बाद में आएंगे पहले जो चीज़ important है वो डिसकस कर लेते हैं country की national security Guys government ने specially mention किया है कि इस तरह की Chinese apps हमारा data चुराती है और उनका misuse करती है जो के हम सिर्फ users के लिए ही नहीं बलके country की security के लिए भी बहुत जादा dangerous है तो उस नज़र से देखा जाए तो ये बहुत ही सरी decision है बहुत पहले कर देना चाहिए था ये ban लेकिन चलो देर आए दरुस्त आए और दोस्तो चाइना को भी इस ban से कोई दर्द नहीं होगा क्योंके चाइना खुद बाहर की apps और website को ban करने में number one है जिनको नहीं पता उनको बता दूँ के चाइना में facebook और google जैसी बड़ी-बड़ी website सब बंद है वो बाहर की कोई भी website को यूज नहीं करते मेरे भी जितने भी चाइनेज फ्रेंड हैं यूएसे वगेरा में वो खुद उनका अपना कोई we chat वगेरा वो उसी पर एक दूसे से interact करते हैं वो खुद अपना सब कुछ खुद का यूज करते हैं तो यह तो मुदी जी ने बहुत बढ़ीया किया खुद की कडवी दवाय थी वो उनको खुद को पिला दी अब आते हैं टिक्टॉक स्टार्ब्स पर छोड़ यार थोड़़ धर बाद करते हैं इंहीं पहले हम बात करते हैं यूट्यूबर्स की पहें यूट्यूबर्स पर इनका क्या असर पड़ेगा गाइज ये चाइनिज एप्स अपने पर्मोशन के लिए सलेबिटीज को पैसे देती हैं जैसे हमारे बॉलिवूड स्टार्स हो गए डिक्टेटर्स, सिंगर्स, यूट्यू को पकड़ पकड़ के पानी में फैंक रहे हैं, रेप जैसे क्राइम्स को प्रमोट किया जा रहा था, बहुत सैदा गंदगी फैल गई थी, तो भई मैं परसनली तोर पे बहुत खुश हूँ, के मेरा जो भी नुकसान होगा, लेकिन मैं खुशी-खुशी सैनी के लिए तया जगमगाएंगे, I mean कहां जगमगाएंगे, तो दोस्तों I think ज़्यादा मुश्किल नहीं है, TikTok सिर्फ एक प्लैटफॉर्म था, आप कोई और प्लैटफॉर्म यूज़ कर लिजे, Facebook है, YouTube है, Instagram है, आप वहाँ पर जाईए अपना टैलेंट दिखाईए और content बनाईए, बस एक copyright claim आजाएगा, यहाँ पर आपको original और अपना content बनाना पड़ेगा, लेकिन आपको क्या attention है, अगर आप talented हैं दोस्तों तो आपको कोई नहीं रोक सकता, आप कोई भी platform यूज़ करिए और वहाँ पर जाकर अपना content बनाईए, बहुत सारी दंचा है आपको appreciate करने के लिए and I wish you best of luck, तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, उमीद करता हूँ कि यह जो ban हुआ है, गवर्मेंट ने जो tik-tok को और बाकी Chinese apps को ban किया है, यह बहुत सही decision है, हमारे country के security के लिए बहुत अच्छा है, हमारे youth की mental health के लिए बहुत अच्छा है, जो भी आपका time उसको कुछ नया सीखने के लिए use करिए, अपने दोस्तों के साथ spend करें, पढ़ाई करें, खुश रहें, और comment करके यह जरूर बताएगा कि आप मेरे इस opinion से सहमत हैं, या disagree करते हैं, या whatever जो भी आप एक अपना opinion है, तो दोस्तों जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के झाल